कल मेरे बेटे ने मुझसे पूछा कि मअपा जी एस टी क्या होता है मैं ने सुचा कि मां बहुत सिंपल तरह से उसे बताओं और मैं ने उसको कुछ यूं समझाया कि मान लो तुम्हारा Birthday है और तुम्हें पता है कि ख्लास में सारे बच्चों को तुम्हें जाके चोकलेट देनी है तो डाड़ी एक रात पहले ही चोकलेट का पाकेट लाये है दूसरे दिन डाड़ी तुम्हें लेके धर से बाहर निकले स्कूल जाने के लिए तुमने स्कूल में छोड़ा और जाते समय happy birthday बोलकर निकल गए। स्कूल के गाड ने ये बात सुन ली। उसने फट से तुम्हें happy birthday विश्किया। तो तुमने एक चॉकलेट निकालके गाड को दे दी। अब तुम स्कूल के अंदर पहुंचे। टीचर ने पूरे क्लास में अनाउंस कर दिया कि आज तुम्हारा birthday है और तुम सबको दो दो चॉकलेट्स दोगे। तुमने सबको दो चॉकलेट्स दे दी। साथ में टिंकु को भी दुबारा चॉकलेट में लेकिन तुम्हारा best friend गॉरव आज absent था। और school का rule कुछ इस तरह से है कि अगर उसने चुक्ती की है तो उसे चॉकलेट नहीं मिलेगी। तो अब यूं समझ लो कि तुम्हारा birthday जो है वो तुम्हारा business है और यह जो चॉकलेट्स है यह taxes है। रश्मी आंटी को तुमने local tax दिया, school के guard को तुमने entry tax दिया, सारे बच्चों को तुमने दिया service tax और यह जो टिंकू है उसको surcharge भी मिला, लेकिन गौरव उसको विचारे को कुछ भी नहीं मिला। तो यह थे मौजुदा taxes, अब GST क्या है? यूँ समझ लो कि प्रिंसिपल ने एक नया rule निकाला कि आज के बाद जिस भी पच्चे का birthday होगा, वो चॉकलेट का एक packet सीधा प्रिंसिपल के cabin में जा के दे देगा। फिर यह प्रिंसिपल के responsibility है कि वो चॉकलेट सारे बच्चों में, स्टाफ में और टीचर्स में बाटे। इससे दो चीज़े होती है, एक तो वो चॉकलेट बराबर सबको मिलती है और इसमें चॉकलेट बाटने का जो समय होता है, वो भी बच जाता है। GST यही है बस, अलग-अलग जगों पे, अलग-अलग विभागों में, अलग-अलग टैक्स देने की जगे, एक ही जगे पर एक ही टैक्स दो, अब कितना अच्छा आइडिया है यह, लेकिन इसमें किसी टिंकू का लुकसान होता है, इसलिए वो विरोध करता है, लेकिन इस ज्यादा से ज्यादा लोगों का फाइदा ही है, अब समझ गें GST क्या होता है, अगर अभी भी नहीं समझें, तो चॉकलेट खाओ, खुद जान जाओ,